हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि आपका IBPS PO mains और SBI PO mains का जो रिजल्ट है वो आपका कब तक आ सकता है। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पता होगा कि जो आरआरबी पीओ मेंस का रिजल्ट है वो आपका सिर्फ जो है आठ दिन में आ गया था। तो फ्रेंड्स, इस हिसाब से हम बात करें तो IBPS PO mains का रिजल्ट जो आने के चांसेस है वो आपका नेक्स्ट वीक जो है काफी ज्यादा चांसेस है, मतलब मंडे, मतलब टुमारो ऑनवर्ड से जो है आपका कभी भी रिजल्ट आ सकता है। ऐसा भी हो सकता है कि आपको कल ही रिजल्ट देखने को मिल जाए IBPS PO mains का, क्योंकि फ्रेंड्स IBPS PO mains जो है आपको पता है इस बार ऑलरेडी लेट हो चुका है, तो इसको जो है इंटरव्यू प्रोसेस भी अपना जो है मार्च में कंप्लीट कर लेना है और मोस्ट प्रोबेबली जो है रिजल्ट अपना शायद फर्स्ट अप्रैल को ही ये आपका रिजल्ट दे दे। तो फिर इस हिसाब से हम देखा जाए तो आपका जो IBPS PO mains का रिजल्ट है वो आपको कल से कभी भी देखने को मिल सकता है। ये भी हो सकता है कि आपको कल देखने को मिल जाए। और इसके बाद हम बात करते हैं SBI PO mains की। तो फ्रेंड, जैसा कि SBI PO mains के नोटिफिकेशन में लिखा हुआ है, थर्ड वीक और फोर्थ वीक ऑफ फरवरी के आपको देखने को मिल जाएगा। मतलब इसका मतलब है कि आपका एटीन फरवरी के बाद से आपका रिजल्ट जो है कभी भी आ सकता है। अट्ठारह के बाद से आपका पच्चीस के बीच में मैक्सिमम जो आपका रिजल्ट आने के हंड्रेड परसेंट चांसेस है। तो आपको ये भी हो सकता है कि आपको अट्ठारह तारीख को रिजल्ट देखने को मिल जाए या फिर बीस तारीख को। तो फ्रेंड्स, यही SBI PO mains का अट्ठारह से बाद आपका कभी भी रिजल्ट आ सकता है, क्योंकि फरवरी के मुझे लगता है कि थर्ड वीक में ही दे देगा। अट्ठारह से चौबीस तारीख के बीच में जो है SBI PO mains का रिजल्ट देखने को आपको मिल जाएगा, क्योंकि नोटिफिकेशन में साफ साफ लिखा भी हुआ है कि जो आपका इंटरव्यू है वो जो शेड्यूल होगा वो फरवरी लास्ट और मार्च के फर्स्ट वीक में होगा। इस हिसाब से देखा जाए तो आपका जो थर्ड वीक में आने के चांसेस बहुत ज्यादा है SBI PO mains के रिजल्ट के। तो फ्रेंड्स, ये छोटी डिटेल थी जो मुझे आपके साथ शेयर करनी थी। इस वीडियो में इतना ही। Thank you friend, have a nice day.